मध्य प्रदेश सरकार में PHE राज्य मंत्री का कहना है कि बुंदेलखंड की स्थिति पर चिंता जताई है। बिजेंद्र सिंह यादव का कहना है कि मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan पर्यावरण बचाने के उद्देश्य से वृक्षारोपण करते हैं। इसी तरह बुंदेलखंड में भी वृक्षों के माध्यम से जल संग्रहण आसानी से किया जा सकता है और इस क्षेत्र में पानी की कमी को दूर भी किया जा सकता है। यादव का कहना है कि मध्य प्रदेश के लोगों को नल के जरिए साफ पानी मिले और उनके लिए सरकार लगातार कोशिश कर रही है। बिजेंद्र सिंह यादव से बात की हमारे सहयोगी जितेंद्र शर्मा ने, वो देखिए आप।
मध्य प्रदेश के हर नागरिक के घर नल के माध्यम से स्वच्छ जल पहुंचे, इसको लेकर जल जीवन मिशन पर लगातार मध्य प्रदेश की सरकार काम कर रही है। मध्य प्रदेश सरकार के PHE राज्य मंत्री बिजेंद्र सिंह यादव जी हमारे साथ मौजूद हैं, हम सीधे उनसे ही बात करते हैं। सर, हम बात करें जल जीवन मिशन की, लगातार मध्य प्रदेश की सरकार इस पर काम कर रही है ताकि हर व्यक्ति तक स्वच्छ जल पहुंचे। आगे क्या और इसमें तैयारियां देखने को मिलने वाली हैं?
नहीं, जैसा कि ये 15 अगस्त 2019 को हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने ये घोषणा की थी कि है सन 2024 तक जल जीवन मिशन के तहत पूरे देश के हर एक गांव में, हर एक घर में स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराएंगे। उसी क्रम में हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री Shivraj Singh Chauhan जी ने इस लक्ष्य को रखा था 2023 तक पूर्ण करने का, और इस काम को उन्होंने पहली प्राथमिकता पर लिया था। क्योंकि इसमें सबसे अच्छी बात जो है ना, 50% राशि केंद्र सरकार देती है, 50% राज्य सरकार लगाती है। तो जब ये योजना स्वीकृत हुई उस समय मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार थी, तो उन्होंने एक साल कोई काम किया नहीं, तो एक साल तो वो डिले हो गया हमारा। दूसरा, जैसे ही 2020 में मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो सबसे पहली प्राथमिकता पर माननीय मुख्यमंत्री जी ने जल जीवन के मिशन के काम को लिया, और जैसे ही काम लिया उसी समय कोरोना आ गया, तो देश में लॉकडाउन लग गया, तो थोड़ा उस समय भी काम हमारा प्रभावित हुआ। जबकि हमने इसको रखा था कि हमारी सरकार ने कि हम 2023 तक इसको पूरा करें, लेकिन दो ऐसी समस्या आ गई कि जिसकी वजह से हमारा काम थोड़ा सा डिले हो गया। लेकिन फिर भी हमारा लक्ष्य है कि 2024 तक हम मध्य प्रदेश के हर एक गांव में, हर एक घर में स्वच्छ पेयजल उपलब्ध करा सकें।
बिल्कुल सर, इसके अलावा अगर हम बात करें फॉर्मल की, यानी कि हम ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें, किसानों की बात करें और पर्यावरण की बात करें, तो इन तीनों को मिलाकर किस तरह से काम करेगा जल जीवन मिशन, खासतौर पर ग्रामीण क्षेत्र में जो पानी की आवश्यकता है वही पूरी हो सके?
नहीं, ग्रामीण क्षेत्र में तो आजकल आप देख रहे होंगे कि दिन प्रतिदिन जल स्तर नीचे गिर रहा है पूरे मध्य प्रदेश में। बहुत सी ऐसी जगह है, जैसे हम बुंदेलखंड की बात करें तो बुंदेलखंड में पानी की बहुत बड़ी समस्या है। कारण है, वहाँ मैंने ये भी देखा कि वहाँ बरसात भी कम होती है, वहाँ जो पहाड़ियाँ हैं उन पर पेड़ पौधे नहीं है, तो सरकार चाहती है कि पेड़, जैसे माननीय मुख्यमंत्री प्रतिदिन जब घर से निकलते हैं तो एक पौधा लगाते हैं। ये मतलब उससे लोगों को ये सीखना चाहिए कि अगर हम एक एक पौधा, हर व्यक्ति एक एक पौधा भी लगाएगा, प्रतिदिन लगाएगा, आठ दिन में लगाएगा, तो इससे पर्यावरण हमारा सुरक्षित रहेगा, साफ रहेगा। और दूसरा, बुंदेलखंड में जैसे बेतवा, केन-बेतवा लिंक योजना, अभी माननीय प्रधानमंत्री जी ने उसका भूमि पूजन की स्वीकृत की है, वो बजट में भी ली है, तो उससे बहुत बड़ी एक वहाँ की समस्या का समाधान होगा। तो मतलब ये सोचिए, ये कल्पना से परे चीज़ है कि एकदम और इतने जल्दी और इतनी बड़ी योजना पूरे प्रदेश में लागू होना, चालू होना, पूर्ण होना एक बहुत बड़ी, मतलब विशेषकर ये योजना है हमारी माता बहन बेटियों के लिए, तो ये वरदान साबित हुई है।
बिल्कुल, तो वरदान साबित हुई है और आगे भी इसको लेकर कार्य किए जा रहे हैं। जल जीवन मिशन की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में लगातार सरकार का एक क्रम है कि सरकार वो कार्य करे ताकि लोगों को स्वच्छ जल नल के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके। 2024 तक का लक्ष्य रखा गया है। देखना यह होगा कि इस लक्ष्य में मध्य प्रदेश की सरकार कितनी कामयाब होती है। वीडियो जर्नलिस्ट हिमांशु के साथ जितेंद्र शर्मा, News State भोपाल।